तो अगर आप भी परेशान हैं, नर्वस है, एग्ज़ाम को लेकर टेंशन में आ गए हैं कि एग्ज़ाम नज़दीक है और एग्ज़ाम में कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो कैसे एग्ज़ाम में थोड़ा अच्छे नंबर लाए जाएं ताकि एग्ज़ाम मेरा बैक ना हो, एक साल मेरा पीछे ना चला जाए, कि मैं फेल ना हो जाऊं, तो उसी समस्या का समाधान आज मैं लेकर आया हूं। आज की वीडियो में क्या बात होने वाली है, आई होप आपने गेस कर लिया होगा, आपने थंबनेल में भी देखा होगा और यहाँ पे भी देख पा रहे होंगे honours paper kaise likhe. तो यह बेसिकली ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स के लिए होने वाले हैं, B S C, B A, B com, okay, and part 1, part 2 and part 3 जो भी हैं। एंड, एंड बहुत सारे का डाउट होगा कि ये किस यूनिवर्सिटी का बता रहे हैं। तो अगर आप बिहार के कोई भी यूनिवर्सिटी ले लो, स्पेशली बिहार में सभी यूनिवर्सिटी में जो है सिलेबस जो होते हैं ना, सिलेबस ऑलमोस्ट क्या हो 99% सेम होते हैं सभी यूनिवर्सिटीज़ का। तो ये मायने नहीं रखता है कि कौन यूनिवर्सिटी का बता रहा हूँ, ये बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं सारे आ जाएंगे और सारे स्टूडेंट इसको देख सकते हैं इस वीडियो को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं कुछ बेसिक चीज़ें आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। बेसिक में क्या कि आप कौन सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करें बचे हुए दिनों में, किसका ज़्यादा प्रिपरेशन करें, किसको ज़्यादा पढ़ें और कौन से सब्जेक्ट को इग्नोर करके चलें, किसका वैल्यू कम है और क्या है। और लास्ट में मैं चीटिंग का जो प्रोसेस है वो भी बताऊंगा कि अगर आप चीटिंग करना चाहते हैं, पढ़ना नहीं चाहते हैं। देखो एग्ज़ाम में बहुत सारे लोगों का एग्ज़ाम होगा, नज़दीक आ गया होगा, किसी का 20 दिन बच रहा होगा, किसी का 30 दिन बच रहा होगा, किसी का 2 महीने बच रहा होगा एग्ज़ाम में। बिहार में बेसिकली दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, दोनों को आप अच्छे तरीके से जानते होंगे, आपके दोस्त भी इनमें आ जाएंगे। जैसे कि देखिए, पहले तरीके जो होते हैं आत्मनिर्भर, बोलने का मतलब है जो स्टडी पे फोकस करके एग्ज़ाम देने जाते हैं, उनका चीटिंग से दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है, वो एकदम शुद्ध होते हैं, शुद्ध शाकाहारी जिसको बोल सकते हैं। और दूसरे जो होते हैं एकदम जो होते हैं डिपेंडेंट, चीटिंग करेंगे तभी पास करेंगे, चीटिंग उनके नस नस में, खून में भसा हुआ है, आरबीसी में। तो दो तरह के स्टूडेंट आपको बिहार में मिल जाएंगे। तो दोनों के लिए मैं चीज़ें बताऊंगा, जो पढ़ने वाले हैं किस तरह से अप्रोच करें बचे हुए दिनों में ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएँ, और जो चीटिंग करने वाले वो किस तरह से तैयारी करें चीटिंग का। तो ये तो गलत तरीका है, फिर भी डिस्कस करा जाएगा और मैं आपको अच्छे तरीके से बताऊंगा कि अगर आप चीटिंग करना ही चाहते हैं तो बेवकूफ़ की तरह चीटिंग ना करें, थोड़ा दिमाग लगा के करें। चीटिंग करना भी एक कला है और इस कला को जो कर लेता है वो, ये जो आत्मनिर्भर लोग हैं ना, पढ़ाकू लोग से भी ज़्यादा तेज हैं और आगे जाके सक्सेस होते हैं लाइफ में। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा सब्जेक्ट के बारे में। सब्जेक्ट का जो नंबर मार्किंग स्कीम है, एग्ज़ाम पैटर्न है, वो किस तरह से डिवाइडेड और किससे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने नंबर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए सब्जेक्ट जो है आपके जनरली 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है। तीनों पार्ट्स को आप लोग देख लीजिए।
पहला पार्ट्स आपका होता है मेन सब्जेक्ट्स, बोले तो ऑनर्स पेपर, ठीक है, ऑनर्स पेपर पहला पार्ट्स हो गया। दूसरा होता है सब्सिडरी, एंड थर्ड जो होता है वो कंपलसरी बोलो या कंपोजिशन सब्जेक्ट, दोनों बात बराबर है क्योंकि ये सब्जेक्ट सभी को पढ़ना होता है, ठीक है। ऑनर्स वगैरह डिफर करता है, सबका अलग अलग होता है, लेकिन आप गौर किए होंगे हिंदी इंग्लिश सबको पढ़ना होता है, तो ये कंपलसरी सब्जेक्ट्स होता है। तो यही तीन तरह के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होते हैं। तीनों तरह के सब्जेक्ट्स में जो मार्किंग स्कीम है वो देख ले देख लेते हैं। जो पहला ऑनर्स पेपर है वो आपका टोटल 200 मार्क्स का होता है, ओके। आपका सब्सिडरी सब्जेक्ट जो होता है वो भी 200 मार्क्स का होता है। बस ये दोनों में डिफरेंस ये होता है कि ऑनर्स पेपर एक ही सब्जेक्ट होता है। जैसे कि मान लीजिए मेरा हिस्ट्री ऑनर्स है तो हिस्ट्री ऑनर्स आपके 200 मार्क्स के होंगे, लेकिन सब्सिडरी में आपका दो सब्जेक्ट्स होगा, एक पॉलिटी आ जाएगा, एक इकोनॉमिक्स आ जाएगा। 100-100 नंबर्स का दो सब्जेक्ट आपको यहाँ पर मिलेगा और 200 मार्क्स का आपको एग्जाम होगा सब्सिडरी का। एंड then आपका कॉम्पोजिशन सब्जेक्ट आता है जो कि आपका 50 50 मार्क्स का भी हो सकता है, किसी का 100 मार्क्स का सिर्फ इंग्लिश हो सकता है। तो ये टोटल 100 मार्क्स का एग्जाम होता है, 50 प्लस 50 100 कर लेना। तो आपके टोटल जो पार्ट वन में अगर आप हैं तो आपको इतना एग्ज़ाम देखिए 200 प्लस 200 प्लस 100, 500 के आपके एग्ज़ाम होंगे, जिसमें इंपॉर्टेंट कितने हैं, किस पे ज़्यादा मेहनत किया जाए, किसकी ज़्यादा पढ़ाई की जाए ताकि आप एग्ज़ाम क्रैक कर लें ईजिली और 70 से 80% एग्ज़ाम में ले आएँ, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं कवर करता हूँ एक चीज़ का कि सबसे पहला है ऑनर्स पेपर, ठीक है। तीनों को एक एक करके लिख लेते हैं। ऑनर्स, ये रहा सब्सिडरी, शॉर्टकट में लिख रहा हूँ तो आपको आइडिया तो लग रहा होगा ना, एच से ऑनर्स, ठीक है। एंड लास्ट में है कंपलसरी या कंपोजिशन सब्जेक्ट। तो ऑनर्स, तो आपको जो मेहनत करना है बचे हुए दिनों में, पढ़ाकू लोगों के लिए बोल रहा हूँ, जो चीटिंग करने वाले हैं वीडियो को आगे बढ़ा के देख सकते हैं, ठीक है। ये जो पढ़ने वाले हैं, पढ़कर एग्जाम पास करना चाहते हैं, वो देखें सिर्फ कि जो आपको जो ध्यान देना है ना, सबसे मेन सब्जेक्ट कौन सा है, आपका ऑनर्स पेपर है। हिस्ट्री ऑनर्स हो सकता है, जूलॉजी ऑनर्स, जो भी आपका ऑनर्स होगा ये तो आपको पता होगा इतना ही। तो ऑनर्स पेपर्स का होता है ये 200 मार्क्स का होता है। आप 200 में से कोशिश करना कम से कम 150 मार्क्स या फिर 100 मार्क्स ले आने का। 50% से कम मार्क्स लाते हैं तो आपका जो परसेंटाइज है ना लास्ट, क्योंकि देखिए ये तो वैल्यू इस सब्जेक्ट का इसलिए है क्योंकि इसके नाम के आगे honours paper लगा हुआ है, और जब भी आप पास कर लेंगे इस एग्ज़ाम को, पार्ट थ्री का एग्ज़ाम फाइनल एग्ज़ाम दे लेंगे, तो आपके जो मार्कशीट में परसेंटेज बैठेगा सिर्फ इस सब्जेक्ट का बैठेगा, बाकी दो सब्जेक्ट का वैल्यू नहीं, मतलब वैल्यू है, इन सभी सब्जेक्ट को इग्नोर करके चल सकते हो, लेकिन पासिंग मार्क्स कम से कम इसमें ले आना। बाकी जो परसेंटेज है ना इसमें तो आपको कोशिश करना है इसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर किया जाए ऑनर्स पेपर में स्पेशली। बाकी में आपका 33% से ज़्यादा भी आ जाता है तो काम चल जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप इसमें 100 में से 100 ले आते हैं, सब्सिडरी पेपर में 200 में से 200 ले आते हैं तो आप बहुत बड़े टॉपर हैं। कुछ नहीं होना जाना इसमें, जितना नंबर ले आओ। अगर आप ऑनर्स पेपर में 200 में 200 ले आते हैं तो ज़रूर टॉप कर सकते हैं, या फिर 200 में 100 नंबर से ज़्यादा ही लाने का कोशिश करना। कैसे लाया जाए उस पर चलिए बात कर लेते हैं।
तो टॉप 5 ट्रिक्स जो है उसको मैं अभी अब डिस्कस करना चाहता हूं कि क्या है। तो सबसे पहला जो ट्रिक है क्वेश्चन। क्वेश्चन है तभी आप एग्जाम दे पा रहे हो, क्वेश्चन का ही आंसर देने जा रहे हो ना एग्जाम में। तो क्वेश्चन को कैसे डील करना होता है, एग्जाम में प्रेशर आप पे बना होगा, ऑब्वियस सी बात है बना होगा। तो क्वेश्चन में आप देखेंगे बहुत सारे तरह के क्वेश्चन आएंगे, बहुत सारे चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। तो क्वेश्चन आपको पिकअप करना है, आपको ऑप्शन मिलते हैं किन्हीं दो में से एक चूज़ करके बनाएं। तो आपको जो ज़्यादा ईजी लग रहा है सबसे पहले उसको पिकअप कर लेना है कि हाँ यार ये मेरे से हो जाएगा, बाकी मेरे बस का बात नहीं है। तो जो जो क्वेश्चन है आपको पिकअप कर लेना है। और हाँ, सबसे मेन चीज़ कि आपको क्वेश्चन जो है इग्नोर नहीं करके जाना है। आपको जितने भी क्वेश्चन बनाने के लिए बोला जाए, मतलब 200 मार्क्स का है आपका क्वेश्चन, तो आप सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना, किसी भी क्वेश्चन को छोड़ के आना मतलब आत्महत्या कर रहे हैं आप, ठीक है। क्वेश्चन आपको नहीं भी आते हैं, कुछ कुछ भर के चला आओ यार, लेकिन छोड़ के नहीं आना है। तो क्वेश्चन पे आपको फोकस होने चाहिए। सबसे पहले इजी इजी क्वेश्चन छांट लो और सारे क्वेश्चन का आंसर देने का कोशिश करो। अगर आप चीटिंग करना चाहते हैं तो आप छाप सकते हैं। बिहार में ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में छापा छापाई चलता है, मतलब कोई पैट में लेकर चला जाता है, कोई पेट में, मतलब किस तरह से चीटिंग करता है। बिहार में टैलेंटेड लोग हैं, आपको पता ही होगा। कोई पैर में, मौजे में, कोई कहाँ कहाँ रखता है मुझे भी नहीं आइडिया है, लेकिन वो चीटिंग कर लेता है। चीटिंग करने के मामले में आ, हम लोग टैलेंटेड है यार, मैं भी बिहारी हूँ, तो चीटिंग करने वाले का तो कोई टेंशन ही नहीं है। लेकिन जो पढ़ने वाले हैं, अपने दम पे नंबर लाना चाहते हैं, वो क्या कहना चाहूँगा कि क्वेश्चन आप पिकअप करें और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो लिखने का कोशिश करें। और हाँ, इसमें वर्ड लिमिट दिया रहता है कि आपको 250 वर्ड्स में लिखना है, तो आप वर्ड लिमिट्स को ना कम लिखें ना क्रॉस करें। जितना दिया गया ना, 250 दिया गया तो आप कोशिश करें कि 245 से 255 हो जाए। लेकिन कोई कोई बंदा ऐसा होता है कि ज़्यादा तेज़ बनने का कोशिश करता है, 250 लिख बोला है कि 250 वर्ड्स में आंसर देना है, 400 वर्ड्स में आंसर दे रहा है, तो उससे बड़ा पागल कोई नहीं है। उसको 250 वर्ड्स में लिखता तो उसको जितना नंबर मिलना चाहिए था ना, वो 400 वर्ड्स लिखा किस लिए कि मुझे ज़्यादा नंबर मिले, लेकिन ऐसा नहीं होता है, उल्टा से उसका और नंबर काट लेता है। क्योंकि जो एग्जामिनर होता है, कॉपी जो चेक करने वाला होता है ना, वो इतना खाली नहीं बैठा है कि आपका कॉपी दिन भर लेके हाँ आराम से आराम करे ना, उसके पास भी और भी काम होते हैं, उसका भी घर गृहस्थी है, तो वो जो जितना बोला गया है उतना करो, ठीक है। एक कहावत है, कायदे में रहोगे तब फायदे में रहोगे, तो आप लोग जितना बोला जाए उतना करो तो आपको नंबर अच्छे आएंगे। तो सबसे पहला ट्रिक आपको समझ में आ गया, क्वेश्चन को अच्छे से पिकअप करना है, देन कोशिश करो सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। आपको टोटल 3 घंटे का एग्जाम होता है, 3 घंटे में आप अच्छे से क्वेश्चन कर लोगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहते, 10 से 15 क्वेश्चन रहते हैं। सभी यूनिवर्सिटी में अलग-अलग होता है, आप सभी यूनिवर्सिटी का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उस पर ध्यान दीजिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाइएगा लास्ट 5 ईयर्स का। आप वहाँ से अगर आप कर लेते हैं लास्ट 5 साल का पिछला जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको मैं गारंटी देता हूं कि आपके एक भी क्वेश्चन छूटेंगे नहीं, एक आध दो क्वेश्चन नए आएंगे उसको आप बना लेंगे अपने मन से, ठीक है। तो क्वेश्चन आपके सारे बन जाएंगे। तो previous year question is a very very important, ठीक है। तो क्वेश्चन हो गया। दूसरा ट्रिक हम लोग बात करते हैं अभी।
दूसरा काफ़ी बेसिक चीज़ है यार, आपको पता होना चाहिए और आपको पता भी होगा, ये बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी शॉर्ट में बता देता हूँ, इसको जल्दी से बता के ख़त्म भी करता हूँ। दूसरा है आपका हैंड राइटिंग। जितना ज़्यादा अच्छा, मतलब जितनी ज़्यादा सुंदर लड़की होगी उतनी ज़्यादा उसके पीछे लड़के भागते हैं। तो जितना ज़्यादा आपका सुंदर हैंड राइटिंग होगा उतने ज़्यादा नंबर आपके कॉपी के पीछे भागेंगे। सिंपल सा फंडा है। तो हैंड राइटिंग को आप लोग यूनिफॉर्म रखो। कहने का मतलब शुरू के दो चार पेज में लोग, लड़का लोग जो होता है, लड़की लोग का तो ये सब में कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, वो लोग बहुत सुंदर सुंदर लिखती है। लेकिन उनका एक और प्रॉब्लम आता है कि सुंदर सुंदर लिखने के चक्कर में वो क्वेश्चन छोड़ के चलाती है, क्योंकि वो जो लिखती है ना काफ़ी अच्छे से लिखती है, उसमें टाइम लगता है और टाइम उनका लगता है, और एग्ज़ाम में वही सुंदर बनाने के चक्कर में उनका सारा टाइम ख़त्म हो जाता है, एक दो क्वेश्चन छूट जाता है। तो आप उसे नहीं करना है। लड़के लोग को मैं बता रहा हूँ कि आप जो है एक अच्छा खासा हैंड राइटिंग आपका है तो ठीक है, नहीं है तो आप कोशिश करो अच्छे से लिखने का, कम से कम कोशिश करना चाहिए। ये नहीं कि कुछ भी ऐसे ऐसे करके आ रहे हैं। कोई लड़का को देखते होंगे शुरू के दो चार पेज बहुत बढ़िया लिखते होंगे, लेकिन लास्ट के दो तीन पेज देखे होंगे तो लगता है कि चाइनीज़ जापानीज़ सब मिला दिया गया है। तो वैसे नहीं करना है, सभी एक जैसा लिखो। एग्जामिनर भी होगा ना आपसे इम्प्रेस होगा, लड़की कैसे इम्प्रेस होती है तो आपसे फिर बात करने लग जाती है। तो एग्जामिनर के इम्प्रेस करो, आप नंबर जो आएगा एग्जामिनर खुद दे देगा आपको हंसते हंसते। तो ये रहा दूसरा ट्रिक। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कहाँ पे फोकस करने की ज़रूरत है, हैंड राइटिंग पे। थर्ड ट्रिक पे बात कर लेते हैं अभी। तीसरा जो है आपका आज का जो टॉपिक है, honours paper kaise likhe, copy लिखने का जो तरीका होता है। जो पहला दूसरा ट्रिक मैंने बताया है, अगर आप उसको फॉलो कर लेते हो तो ये तीसरा ट्रिक फॉलो करने की उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो हैंड राइटिंग है वो एक तरह से अच्छा कर सकते हैं कि आप लोग थोड़ा सा गैप ज़्यादा देकर लिखें। जैसे कि मैं ये वर्ड कोई लिखा तो थोड़ा सा गैप देंगे, उसके बाद लिखेंगे तो आपका हैंड राइटिंग ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा। और जी हाँ, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार भी कर रहे होंगे, गेस पेपर। गेस पेपर को किस तरह से अप्रोच करना है यार। सबसे पहला तो क्वेश्चन के सेक्शन में मैंने बताया था, पहला ट्रिक में previous year question, previous year question को आप लोग चाट जाओ, जो भी करना है सूप बना के पी जाओ। देन गेस पेपर को भी ध्यान में देना है। गेस पेपर को डेली आप लोग क्या करें, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए बता रहा हूँ, गेस पेपर लो, जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको ईजी लगते हैं उसको बाद में करना, जो आपको हार्ड लगते हैं उसको पहले करो, ठीक है। लेकिन सारे क्वेश्चन को आपको याद नहीं करना है, बोझ नहीं लेना है अपने सर पे, आपको कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप कम से कम कोशिश करना, आपके पास टाइम तो बहुत होगा यार, दिन भर में खेलते कूदते रहते होगे, तो पढ़ाई में थोड़ा सा दो तीन घंटा टाइम निकाल के आप लोग क्या करना, आपको जब सिर्फ एग्ज़ाम में भी क्या करना होता है, छापना होता है, तो यहाँ पर क्या करने की ज़रूरत है, गेस पेपर लो, एक कॉपी लो सादा, ख़राब कॉपी जितना कोई भी कॉपी ले लो यार, आपको वो जो बुक में लिखा है क्वेश्चन लिखो, उसके क्वेश्चन लिखने के वैसे ज़रूरत नहीं है, आपको आंसर लिखना है।
आंसर लिखने की प्रैक्टिस करनी है। आंसर लिखने की जो प्रैक्टिस होगी, अगर आप मेरे दोस्त मान लो अगर आप एक महीने कर ले तो आपको ये सारी जो चीज़ें मेमोरी में फिक्स हो जाती है। और जब भी क्वेश्चन आपको मिल जाएगा ना मिलता जुलता जो आपने गेस पेपर में पढ़ा है, तो वैसा मिल गया तो आप हंड्रेड परसेंट, मैं कहता हूँ कि आपने लगभग सौ वर्ड याद किया तो आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो कम से कम साठ से सत्तर वर्ड लिख देंगे। दो बीस तीस वर्ड भुलाना आम बात है, आप उतना टेंशन नहीं लेना है। आप चाहते हैं कि आप गेस पेपर में जितना पूरा गेस पेपर किसी को याद आज तक नहीं हुआ है, ठीक है, तो आप उतना टेंशन नहीं लें, लेकिन आपका नंबर बहुत बढ़िया आएगा अगर आप अगर आप लिखने की प्रैक्टिस करते हैं रोज़ाना तो सिर्फ ऑनर्स पेपर का, ओके, आपको मेहनत सिर्फ ऑनर्स पेपर का करना है। तो ये आपके टोटल ऑलमोस्ट चार ट्रिक हो गए हैं यार। पहला ट्रिक जो मैंने बताया था उसको लिख लेना है, ऑनर्स पेपर पे ज़्यादा ध्यान। दूसरा ट्रिक क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तीसरा ट्रिक आपको मैंने बताया था हैंड राइटिंग। चौथा ट्रिक मैंने आपको बताया है गेस पेपर को डेली राइटिंग प्रैक्टिस करना है। राइटिंग प्रैक्टिस करोगे हैंड राइटिंग भी ठीक होगा, ठीक है। क्योंकि एग्जाम में क्या होता है कि आपको एक साथ चार चार एग्जाम, तीन तीन एग्जाम देने होते हैं, तो एक दिन में बहुत ज़्यादा लिखना पड़ जाता है, हाथ वगैरह जो धस जाता है लिखने वाला, लिखेंगे तो पता होगा दर्द करने लगता है, तो उसका लिखने का प्रैक्टिस करेंगे तो वो दर्द वगैरह उस टाइम एग्जाम में नहीं करेगा, आप अनकंफर्टेबल फील नहीं करेंगे, ठीक है। और आप अच्छे से एग्ज़ाम को क्रैक मतलब क्लियर कर लेंगे, अस्सी से सत्तर से अस्सी परसेंट आराम से आ जाएंगे। तो ये आपका चार ट्रिक हो गया ऑलमोस्ट। पांचवा ट्रिक का बात करते हैं। जो बंदे चीटिंग, जो लड़के एंड लड़की चीटिंग का इंतजार कर रहे थे वो सुनो, चीटिंग का एक अलग ही रुतबा है, ठीक है। अगर आप में चीटिंग करने की कला है तो आप जो ये पढ़े लिखे लोग से भी ज़्यादा तेज़ हैं, और जो बैक वेंचर्स होते हैं आगे जाके क्या करते हैं आपने देखा ही होगा। तो चीटिंग करना कैसे है, चीटिंग करने के लिए बहुत सारे लोग बकलोल हैं, मतलब चीटिंग करना चाहते हैं लेकिन आता नहीं है और फिर धरा जाते हैं, पकड़ा जाते हैं। क्योंकि देखो यार, patliputra university का बात किया जाए तो बहुत सारे कॉलेजेस जो होते हैं, फेमस कॉलेजेस का बात कर रहा हूँ, जितने भी फेमस कॉलेजेस होते हैं वहाँ पे अगर आपका सेंटर चला गया तो गार्डिंग हार्ड होगा। इसमें अगर आप चीटिंग करने के चांसेस देखते हैं तो लगभग 90 परसेंट नहीं होता है, 10 परसेंट चीटिंग वही कर पाते हैं जिसके पास चीटिंग करने की कला होती है। तो चीटिंग करने की कला क्या है, स्ट्रेटजी क्या है, वो भी देख लेते हैं अभी। खुदा ना करे कि आप लोगों का जो सेंटर जाए वो बहुत हार्ड जाए। ऑलमोस्ट 90 परसेंट जो बिहार के स्कूल्स हैं वहाँ पे सेंटर ईजी जाते हैं, टेंशन नहीं लेना है, आपको चीटिंग करने का पूरा मौका दिया जाएगा। आप गेस पेपर ले जाओ, गेस पेपर में एज इट इज़ जो लिखा हुआ है वो मत जाके छाप देना। गेस पेपर ले जाओ, गेस पेपर में जो आंसर दिए गए हैं ना उसको कॉपी पेस्ट नहीं करना है, आपको वही आंसर को थोड़ा सा इधर उधर करके ऊपर नीचे, मतलब अपना इंग्लिश उसमें डाल के आंसर को तोड़ मरोड़ के आपको लिखना है ताकि मैच ना करे और जो कॉपी चेक करा उसको लगे कि ये अब अपने से लिखा है, ठीक है। तो वो आपको नंबर भी अच्छा देगा। और जहां उसको शक हो गया कि आपने गेस पेपर से छापा है, देन वो क्या करेगा, वो भी तेज़ है, कॉपी चेक करने वाला तेज़ होता है, वो एवरेज आंख बंद करके जितना नंबर देना होगा, हाँ इसको दस न-, बीस नंबर का क्वेश्चन था, ये छाप के लिखा है, इसको 5 नंबर दे देते हैं, ये होता है। अगर उसको पता चल जाता है, भनक लग जाता है कि गैस पेपर से लिखा है, तो चीटिंग करने का सही तरीका ये है कि आप जो है गैस पेपर से पूरा नहीं छापो यार, अपना भी दिमाग थोड़ा बहुत देख छाप ही के लिख रहे हो तो थोड़ा सा अलग इधर उधर करके लिख लेना। अगर आपकी गार्डिंग हार्ड पड़ जाती है तो मैं कहता हूँ कि आप लोग जो हैं कोई चिट्टा वगैरह या फिर ना ले जाए चीटिंग करने के लिए, फिर अपने आगे पीछे के जो दोस्त हैं उनसे कर सकते हैं, या फिर अगर आप टैलेंटेड चीटर्स हैं तो चिट्टा आप जहाँ रख सकते हैं, कहाँ कहाँ रख सकते हैं आपको भी पता होगा, ले जा सकते हैं, लेकिन कितना ले जाओगे, लिखना बहुत पड़ता है। ये, ये ट्वेल्थ का एग्ज़ाम नहीं है कि आपको इतना जल्दी ख़त्म हो जाएगा, मतलब कम क्वेश्चंस कम होते हैं लेकिन लिखना बहुत ज़्यादा होता है। और रह गया बात ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में चीटिंग हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। ऐसे हाथ वगैरह दिखा दिखा के लोग चीटिंग करते हैं, आपको पता है ना ऑब्जेक्टिव्स में, तो वो आप लोग अपने क्लासरूम में कर लेंगे, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव अब ऐसे भी सब्सिडरी में आपको 50% ही लाना है, ज़्यादा नहीं लाना है, ओके। तो चीटिंग करने का जो तरीका है उसको थोड़ा सा आप लोग इम्प्रूव करो, और आप जो ऊपर 4 ट्रिक्स बताए ना वो उसको करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो चीटिंग करने वाले हैं उसको ये लास्ट वाला जो ट्रिक है उसको करने की ज़रूरत है। अच्छे से चीटिंग करो, हो सके तो पैरवी वगैरह लगाओ, जो टीचर्स गार्डिंग कर रहा है उसको पोट लो, मतलब जो करना है कर लो। और मान लीजिए आसान गार्डिंग मिल जाता है, ब-, बकलोल कॉलेज मिल जाता है जहाँ पे खुलेआम चोरी होता है, तो तब तो आपके भाग्य अच्छे हैं। क्या कि ऑलमोस्ट 80 से 90% बिहार में जितने भी कॉलेज होते हैं चीटिंग खुलेआम होते हैं। मेरे भी जो सीनियर्स लोग हैं बताते हैं, मैंने गेस पेपर से छाप के पास किया है ये वो, तो ये सारी चीज़ें कॉमन है यार। लेकिन 2-3 कॉलेजेस हैं हरामी टाइप के, वो स्ट्रिक्ट आते हैं क्योंकि उनका नाम बड़ा बड़ा है, N college, college of commerce and बहुत सारे और भी कॉलेजेस हैं यार। प-, patnauniversity में तो चीटिंग होता ही नहीं है, वहाँ पे बहुत स्ट्रिक्टली होता है। तो ये रहा आपका टोटल 5 ट्रिक, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जाते जाते मैं हिंदी इंग्लिश का थोड़ा सा अपना तरफ से जो मेरा नज़रिया है उसको देते जा रहा हूँ। Hindi English high scoring marks है। हिंदी इंग्लिश में कुछ एक्स्ट्रा एडवांस नहीं पूछा जाता है। बचपन से आपने जो पढ़ा है, संज्ञा सर्वनाम के भेद, संज्ञा कितने होते हैं, इसे विशेषण संधि विच्छेद करो, विलोम शब्द बताओ, मुहावरे को सुलझाओ, ये सारी चीज़ें आती है। और इंग्लिश में इंग्लिश ग्रामर, प्रॉपर नाउन, ये सब सारे चीज़ें आती है, तो ये सारे कर लोगे। नरेशन वॉइस काफ़ी ईजी आती है यार। तो ये स्कोरिंग मार्क्स है, इसको आप तैयार कर सकते हो एक दो दिन में अगर पढ़ लो ना, मतलब इसको टोटल 10 घंटे में आप इसको तैयार कर सकते हो दोनों को 10 घंटे में, मतलब 6 घंटे इंग्लिश को दो, 4 घंटे हिंदी को दो। हिंदी में आप और आपको आता निबंध वगैरह लिखना नहीं लिख दोगे, दहेज प्रथा क्या है, तो ये सारी चीज़ें तो आप कर ही लोगे ना। तो हिंदी इंग्लिश पर उतना फोकस भी नहीं करना, सब्सिडरी पे वैसे भी ज़्यादा फोकस नहीं करना। ऑनर्स पेपर आपके जो है परम गुरु हैं, उनको प्रणाम करो। चलिए अगले वीडियो में मिलेंगे, bye, thank you for watching my video.